नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कक्षा 10 गणित की एक और बेहतरीन वीडियो में। दोस्तों इससे पहले हम कक्षा सॉरी अध्याय 10 तक सभी इम्पोर्टेंट सवाल कर चुके हैं। मैं सारे इम्पोर्टेंट सवाल आपको बता चुका हूं कि किस अध्याय में से कौन सा सवाल इम्पोर्टेंट आना है और कितने नंबर की ओटी पूछी जानी है। तो अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं तो आप जाकर देख सकते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं अध्याय 11 में कौन कौन से सवाल इंपॉर्टेंट हैं, कितने नंबर का पूछा जाना है और कितना करना है। देखिए दोस्तों, परीक्षा नज़दीक है, हम सभी आ, सवाल नहीं लगा सकते। अब अब वही वाले लगाना है जो आना है इस बार, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कौन कौन से सवाल इस बार इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। अगर इसके अंकों की बात की जाए तो 2 नंबर का एक सवाल आएगा इसमें से और एक 3 नंबर का आएगा। टोटल बात करें तो कितना आएगा, 5 नंबर का आएगा, ठीक है। पाठ का नाम क्या है, वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल। इसमें से क्या है, ओटी ज़्यादातर नहीं पूछी जानी, फिर भी अगर आप ये सूत्र याद करके जाते हो, जैसे कि सवालों में भी लगते हैं, त्रिज्यखंड का सूत्र होता है, है ना, वृत्त की चाप की लंबाई, ये त्रिज्या आदि, है ना। और जैसे कि जे जे आपको थोड़ा सा याद करके जाना है, क्योंकि अगर पूछ लिया जाए तो। देखिए यहाँ से देखिए जे खालिस्तान दे रखे हैं, थोड़े से इनको कर लेना, और जे जोड़ी बना रखी है और इनके आंसर दे रखे हैं, जे आपके एक वाक्य में उत्तर है, तो इनका कभी अगर पूछ लिया जाए तो उस लिए, ठीक है। अब अगर मैं सवाल की बात करूँ, 23 में कौन सा सवाल आया था, इसमें से जे आया था 6 सेंटीमीटर वाले त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 60 डिग्री है, और यहाँ पाई का मान दे रखा है 22/7 आपको रखना है, ठीक है। 19 में आया जे और 23 में आया, ठीक। एक इम्पोर्टेंट सवाल इसका ये है, त्रिज्या 4 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 30 डिग्री है, साथ ही संगत दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए। अब इसमें से क्या होता है, देखो 2 नंबर का सवाल आएगा तो या तो वो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछ लेगा आपसे, या फिर संगत दीर्घ त्रिज्यखंड का, ठीक है। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आराम से आप कर लेना। अगला सवाल है आपका, एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि 22 सेंटीमीटर है और यहाँ पाई का मान आपको जे रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, 2 नंबर का है, बिल्कुल आएगा, ओके। एक आता है आपका, एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर है, इस सुई द्वारा 5 मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए 2023 में पूछा भी गया है। सारे इंपॉर्टेंट सवाल बता रहा हूँ आपको, बढ़िया से याद करते चलना है, मतलब सवाल लगा के जाना है। अगला सवाल है आपका, 28 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका केंद्रीय शीर्ष कोण 45 डिग्री हो। बहुत इंपॉर्टेंट है, वीवीआईपी सवाल है, ध्यान रखना, इसको लगा के जाना, आएगा पेपर में।
अगला सवाल आपका है, 20 सेंटीमीटर लंबा एक तार का टुकड़ा एक वृत्त की चाप की शक्ल में मोड़ा गया है, जो वृत्त के केंद्र पर 60 डिग्री का कोण आंतरित करता है, वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप लगा के जाओगे। ओके, और अगला है, एक छतरी में 8 ताने हैं जो बराबर दूरी पर लगे हुए हैं। छतरी को 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक सपाट वृत्त मानते हुए उसकी दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें भी आपको त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब देखिए इसको 8 भागों में बांटा गया है, 8 ताने हैं तो 8 भागों में बांटा गया, तो एक बटे आठ इंटू पाई आर स्क्वायर इसका मान आएगा त्रिज्यखंड के लिए, बस अब अपन मान रख देंगे। ठीक है, अगला सवाल है, 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर एक समकोण अंतरित करती है, निम्नलिखित के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये 3 नंबर वाला सवाल है। संगत लघु वृत्तखंड ज्ञात कीजिए और संगत दीर्घ त्रिज्यखंड ज्ञात कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल है 3 नंबर का सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है, ज्ञात कीजिए। अब इसमें से क्या क्या पूछा जा सकता है आपसे, चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, और सब में पाई का मान रखना है बाईस बटे सात। तो आपको ये वाला सवाल करना है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट सवाल है, 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करती है, संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इंपॉर्टेंट सवाल है, इनको आपको छोड़ना नहीं है, लगा के जाना है। और अगला सवाल है, 14 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले उस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका केंद्रीय कोण 60 डिग्री है, संगत दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको दोनों सॉल्व करना है। तो जी हमारे कुछ 11 अध्याय के कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल थे। अब हम देखते हैं 12 अध्याय में कौन से सवाल हैं। हमारा 12 अध्याय है, 12 अध्याय का नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन। इसका अगर हम पिछली बात, पिछले बार की बात करें, पिछली बार कैसा पूछा गया था इस अध्याय में से, तो देखिए एक तीन एक एक नंबर की 3 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए थे और 4 नंबर का एक पूछा गया था, टोटल 7 नंबर का पूछा गया था आपसे। ठीक है, और अभी वर्तमान में इसको अंक आवंटित है 6। तो कहने का मतलब ये सवाल तो इसमें से 4 नंबर का ही आएगा, ओटी यानी कि जो ऑब्जेक्टिव है वो 2 नंबर के आएंगे। ठीक है, तो देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट सवाल हैं। ठीक, वो आप देखिए ऑब्जेक्टिव थोड़े से देखते जाइए। इसमें 23 में जे वाला पूछा गया था कि शंकु की तिर्यक ऊंचाई का सूत्र लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो तो हर बार पूछा जाता है, इससे संबंधित सवाल भी पूछा जाता है, तो इसको आपको सॉल्व कर लेना है। ठीक है, बाकी सबके आंसर ये दे रखे हैं। देखिए ये खाली स्थान है, खाली स्थान भी पूछे जाते हैं, सूत्र पूछ लिए जाते हैं, तो आपको इसके सारे सूत्र याद करके जाना है। ठीक है, अगला है जोड़ी। देखिए 2 जोड़ी ये पूछी गई है, और जोड़ी में भी क्या सूत्र, घनाभ का आयतन और वर्ग का क्षेत्रफल, ये पूरे आपके यहाँ से देखिए घनाभ का आयतन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ये दे रखा है F L into B into H, और वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, क्लियर है। और देखिए इसमें सत्य भी पूछे गए आपसे बहुत ज़्यादा, ये बाईस में पूछा, जे बाईस में पूछा, जे तेईस में पूछा, है ना। तो आपको इनको याद कर लेना है, है ना। अब आते हैं एक शब्द में उत्तर, तो ये सभी के सूत्र लिखें, देख लीजिए सूत्र आपको याद करके जाना है क्योंकि इसमें सूत्र का ही खेल है मेन, ठीक है। अब आते हैं अपन सवालों पर। ये है इसका चार नंबर का सबसे इंपॉर्टेंट सवाल। दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है जिसके दोनों सिरों पर एक एक अर्धगोला लगा हुआ है। ये पूरे कैप्सूल की लंबाई चौदह एम एम और उसका व्यास पाँच एम एम है। पृष्ठीय, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस तरीके से चित्र बनेगा। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप लगा के जाओगे। अगला सवाल है, लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई है जिसे जैसा कि संलग्न आकृति में दर्शाया गया है। आकृति जो बनी हुई आएगी आपको पेपर में, ठीक है। यदि बेलन की ऊंचाई दस सेंटीमीटर है और आधार की त्रिज्या साढ़े तीन सेंटीमीटर है तो वस्तु का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इंपॉर्टेंट है, इसको आपको छोड़ना नहीं है, अच्छे से करके जाना है, ओके। अगला सवाल है आपका, छः मीटर चौड़ी और डेढ़ मीटर गहरी एक नहर में पानी दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बह रहा है। तीस मिनट में यह नहर कितने क्षेत्रफल की सिंचाई कर पाएगी, जबकि ऊंचाई के लिए आठ सेंटीमीटर गहरे पानी को की आवश्यकता होती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है जो पूछा जाएगा, ठीक है। और इस बार जो टेस्ट लिए थे, जो प्री बोर्ड वाले टेस्ट लिए थे प्रैक्टिस पेपर के, उसमें से भी जी आया था। अगला सवाल है, एक खिलौना त्रिज्या साढ़े तीन सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई साढ़े पंद्रह सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस तरीके से आपको खिलौना बनाना है और फिर इसमें से ज्ञात करना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला इंपॉर्टेंट सवाल है, ऊंचाई दो पॉइंट चार सेंटीमीटर और व्यास एक पॉइंट चार सेंटीमीटर वाले एक ठोस बेलन में से इसी ऊंचाई और इसी व्यास वाला एक शंक्वाकार खोल, है ना, कैविटी काट लिया जाता है। शेष बचे ठोस का निकटतम वर्ग सेंटीमीटर तक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, तेईस में पूछा भी गया, इस बार रिपीट भी हो सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक जूस बेचने वाला अपने ग्राहकों को आकृति में दर्शाए गिलासों में से जूस देता है। बेलनाकार गिलास का आंतरिक व्यास चार पाँच सेंटीमीटर था, परंतु गिलास के निचले आधार में एक उभरा हुआ अर्धगोला था जिससे गिलास की धारिता कम हो जाती है। यदि एक गिलास की ऊंचाई दस सेंटीमीटर थी तो उस गिलास की आवासीय धारिता का या वास्तविक धारिता ज्ञात कीजिए। दो बाईस में पूछा भी गया, इंपॉर्टेंट है, इस टाइप से जी गिलास बनेगा आपका, ठीक है। इसमें से इम्पोर्टेंट सवाल एक जे, एक ठोस अर्ध, एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है जिसकी त्रिज्या वन सेंटीमीटर तथा शंकु की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है। इस ठोस का आयतन पाई के पदों में ज्ञात कीजिए। इंपॉर्टेंट सवाल है, तेईस में पूछा भी गया, देख लीजिए, जे वाला आपका चित्र बनेगा।
और अगला सवाल है, पानी से भरी हुई एक अर्धगोलाकार टंकी को एक पाइप द्वारा तीन सही चार बटा सात लीटर प्रति सेकंड की दर से खाली किया जाता है। यदि टंकी का व्यास तीन मीटर है तो वह कितने समय में आधी खाली हो जाएगी? दोस्तों ये हमारे थे ग्यारह बारह अध्याय के कुछ इंपॉर्टेंट सवाल। अगर आपको अच्छा लगता है, इनको वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। और हाँ, इतना समय ज़रूर कहूँगा, अगर आप इन सवालों को लगा के जाते हो, मैं जो मैं बता रहा हूँ, जो मैंने करवाए हैं अभी तक, इनमें से आपका एक भी सवाल बाहर नहीं जाएगा। ध्यान रखना, बोर्ड परीक्षा में पूरे के पूरे फंसेंगे। तो इसलिए आप सभी वीडियो अच्छे से देख लीजिए और अच्छे से सवालों को सॉल्व कर लीजिए। और जो भी सवाल आपको नहीं आता है मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका सॉल्व भी आपको दूंगा, क्योंकि समय के अभाव के चलते मैं आपको सिर्फ इम्पोर्टेंट सवाल बता रहा हूँ, है ना। अगर आप बोलोगे तो फिर मैं उनका सॉल्यूशन भी लेकर आऊँगा, ठीक है। चलिए, यहाँ तक अगर आपने अच्छा, अच्छा लगा है तो आप बस लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। धन्यवाद।